लास्ट वीडियो में इंबेडिंग के बारे बताया तरीक टिशू का इंबेडिंग कैसे किया जाता है और उसका इंबेडिंग मीडिया क्या है और मॉल्ट्स भी बोले थे कि मॉल्ट्स क्या होता है तो मॉल्ट्स के बारे में इंबेडिंग के लिए जो मॉल्ट्स यूज किय जैसे पिगला हुआ मोम तो उसको शेप प्रोवाइट करने के लिए यूज किया जाता है तो जिस रेप का यह मॉल्ड होगा उसी शेप में वह ढ़ल जाएगा वह मॉल्टेन वैक्स जब थंडा हो जाएगा तो हाड होने के बाद बस इसी के लिए आप मॉल्ड दिया जाता है क्योंकि मालूम है कि इंबेडिंग जो किया जाता है तो इंबेडिंग में यही किया जाता है कि टीशू को सरावन किया जाता है जिसके अंदर टीशू रहता है तो इंबेडिग्ट के लिए यह मॉल्ड या tea अब्रूंट के यूस किया जाता है को ढजने मॉल्ड चुकर शारे कि लिउकषर इंपेडिंग मॉल्ट जो है या यह ल मॉल्ड जिसको बॉलता है वह ऐसा रहता है दो धब का M vous का मेटिरिक रहता है जिसको मिला करके मॉल्ड बनाया जाता है जैसे कि एक ज कोम सब्सक्रादर शाइब एक चोटा साइड है इसमें भी वैसे एक आम बड़ा एक आम चोटा तो इसको इस तरह से जब किया जाता है तो यह बन जाता है यह मौल्ड और इसी के बीच में embedding media यानि paraffin wax को भरा जाता है और इससे क्या किया जाता है कि इसको arrange कर सकते हैं जैसे यहां से यहां तक किया तो आगर ऐसे कर देते हैं तो बड़ा हो जाएगा इस तरह से इसको arrange कर देंगे तो छोटा हो जाएगा तो size इसका बड़ा छोटा कर सकते हैं यह यह आपे लिखे हैं कि most of the laboratory के बना होता है easy होता है इसे करना reusable होता है अराम से इसको adjust कर सकते है size इसका एक limb बड़ा एक limb छोटा होता है L का और दोनों को join करके एक rectangular box एक castic mold बनाया जाता है उसी में embedding किया जाता है यहां तक समझ में आ रहा होगा यह paper block की बात कर लें तो यह पहले traditional यह use होता था यह खुद से हाथ से paper का यह block बना करके यानि board बना करके इसी में embedding किया जाता था इसके बाद आ जाते plastic mold जो modified है नया है यही use होता है अब जादा तो यह भी inexpensive होता है convenient होता है आसानी से भी sectioning किया जा सकता है fit इसी को कर लिया जाता है microtome में जो microtome machine होता है section cutting करने के लिए उसमें जो holder ऐसा रहता है उसी भी block को चिपकाना पड़ता है तो यह वाला plastic वाला जो रहता है न तो उसके से चिपकाने की दरूरत नहीं पड़ती है यही इसी को लिया करके machine में microtome में fit करा जाता है तो इससे असानी से हो जाता है तो यह भी दो type का होता है एक tissue tech system one एक tissue tech system two जिसको कर Mark one system या Mark two system भी बोला जाता है तो पहला वाला जो देख लेदे tissue tech system one है या Mark one system है तो इसमे impjedding rings होता है till the stainless steel molds होता है जो के easily Easy embedding कराने में та tissue cutting कराने में मदद करते है自 स्ट्रीं करने में इजे ऐसी होता है इन दीज स्टम स्टोर्ड से स्टोरा की हैं यह मौड की मौड रहाता है और यहां पर देख रहे हैं स्टेनलाविथिस सुचाली का मौड रहता है यह वाला तो इसके हैं जब किया जाता है तो इसके को डाइरेक्ट जो है माईक्रो टोम में यूज करा जाता है यह हो गया इसके पाद टीशु system 2 मैं ऐसा कैसेट्स आता है प्लास्टिक का ड्रीड होता भी option या फिर copied कड के यह बहुत बहुत यहलो सब्सक्रेट टायए अका क्रूंज असके इस्समें आंध्य पर नंबर है यह लिखा जा सकता है पर्मनेंट मार्किर की मदद से तो ऐसा कैसे भी यूज़ किया जाता है तो मॉल्ड यह यह इतने टाइप का जिसमें इंबेडिंग किया जाता है टिशू का अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके पूश सकते हैं वीडियो अच्छा लगो तो एक लाइक के कमेंट कर दिजेगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा